मानव जब जोर लगाता है तो पत्थर भी पानी बन जाता है। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे महान व्यक्ति का रियल स्टोरी सुनाने वाले हैं, जिस स्टोरी को सुनकर आप उस व्यक्ति का एक बड़े फैन बन जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, उस व्यक्ति का नाम है Karoly Takacs. आप में से कई लोग इस नाम को नहीं सुने होंगे, कोई दिक्कत नहीं है, आज सुन लीजिए, याद कर लीजिए और इनके विषय में थोड़ा जान लीजिए, क्योंकि आपके जीवन का एक बहुत बड़ा मोटिवेशन बनने वाले हैं, एक प्रेरणा बनने वाले हैं। इसीलिए इस वीडियो में आप अंत तक बने रहिए और सारी बातों को समझिए, क्या इससे आपको शिक्षा मिलती है, क्योंकि हो सकता है कि यही कहानी से आपका जीवन ही बदल जाए, आपका दिमाग का जो बत्ती है आज से ही जलना प्रारंभ हो जाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। Karoly Takacs का जन्म हंगरी में 1910 ईस्वी को हुआ था। आपको पता होगा कि हंगरी यूरोपीय देश है। ये क्या है? यूरोपीय देश है। वहीं पर इनका जन्म हुआ था। बात है 1938 का। उस समय Karoly Takacs आर्मी में एक सिपाही के पद पर मौजूद थे और उस समय ये पिस्टल शूटरों में दुनिया के पूरा टॉप लिस्ट में आते थे। मतलब कि जो पिस्टल से शूट किया जाता था, इनमें इतना उसमें क्षमता थी, एबिलिटी थी कि कहना नहीं, एकदम टॉप पर हमेशा आते थे पूरे दुनिया में। Karoly Takacs का एक सपना था कि भाई जो 1940 में ओलंपिक का खेल होने वाला है उसमें हम भाग लें और गोल्ड मेडल जीत लें। उनका ये सपना था और बचपन से भी सपना था, इसीलिए इस फील्ड में वो आगे धीरे-धीरे बढ़ रहे थे। तो 1938 से एकदम पूरा अपना जो सपना को साकार करने के लिए जो प्रैक्टिस होता है वो पूरा प्रारंभ कर दिए, पूरा जोर लगा दिए, क्योंकि उन्नीस सौ चाल, 1940 में ओलंपिक का खेल होने वाला है। लेकिन दुर्भाग्यवश दोस्तों, जिस समय ये प्रैक्टिस कर रहे थे, भाई सिपाही के पद पर थे तो भाई कुछ परीक्षण वगैरह करना पड़ता है, तो उसी समय उनके हाथ में एक बम विस्फोट कर गया, फट गया, जिससे उनका दाहिना हाथ जो है एकदम बर्बाद हो गया। कई दिन वो हॉस्पिटल में रहे। कई दिनों के बाद हॉस्पिटल से जब ठीक होकर के वापस लौटे तो भाई उनका दाहिना हाथ तो पूरा खत्म ही हो गया था। भाई बम फटेगा हाथ में तो खत्म होना तो लाजमी ही है। अब ऐसे समय में ये हार मान सकते थे कि भाई अब गोल्ड मेडल कहां से जीत पाएंगे, भाई जिस हम हाथ से प्रैक्टिस किए हमेशा वही हाथ मेरा खत्म हो गया, अब गोल्ड मेडल का सपना देखना ही समझिए एक तरह से मतलब पाप है। आप मान सकते हैं, हम जैसे लोग ऐसा मान सकते हैं, लेकिन भाई इनके अंदर में जुनून था, जो जो जज्बा था, जो उमंग था, वो कहने का नहीं है। दाहिना हाथ खत्म हो गया, लेकिन ये सोचे कि नहीं गोल्ड मेडल जीत के रहेंगे तो रहेंगे। दाहिना हाथ खत्म, लेकिन बायां हाथ से इन्होंने प्रैक्टिस करना प्रारंभ कर दिया।
सही बता रहे हैं दोस्तों, हंगरी में उन्नीस सौ उनचालीस में एक चैंपियनशिप का एक खेल हुआ था, उस समय ये वहां से मेडल जीत लिए। भाई ये देश के था, चलिए कोई बात नहीं, इनका तो फोकस था ओलंपिक खेल में। 40 में तो ये फिर नहीं उसमें भाग ले पाए, मतलब नहीं जीत पाए कुल मिलाकर के। 1948 में फिर ओलंपिक का खेल होने वाला था, इसीलिए वहां पर वो जीत के लिए पूरा एकदम जोर लगा दिए। अब सोचिए भाई, जो आदमी दाहिना हाथ से खेल रहा था, हाथ खत्म, बायां हाथ से खेलना प्रारंभ किया। हम जैसे लोग रहेंगे तो भाई तुरंत हार मान जाएंगे कि भाई ये मेरे बस की बात नहीं थी, ये ऊपर वाला का दोष है, ये इधर उधर का दोष है, दोष लगा के वहां से पतली गली से निकल जाते। लेकिन ये हार नहीं माने, लगातार मेहनत किया इन्होंने, किन्होंने, Karoly Takacs ने। और सही बता रहे हैं दोस्तों, जिस समय ये खेल में भाग लेने के लिए पहुंचे थे, लोग सोच रहे थे कि भाई ये देखने के लिए पहुंचा होगा या एक दर्शक होगा, लेकिन जिस समय लोग सुने कि भाई यह एक भाग लेने वाला व्यक्ति है, कि इस खेल में भाग लेगा, वो भी पिस्टल शूटर में, तो इस चीज को देख करके सुन करके लोग अचंभित रह गए। और सही में 1948 में इन्होंने ओलंपिक में गोल्ड मेडल जीत भी लिया, एक और मेडल बाद में जीता। भाई अब सोच सकते हैं, बायां हाथ से चला करके जीता, एक हाथ बिल्कुल भी नहीं है, एकदम काम नहीं कर रहा है, एकदम निकम्मा हो गया है, और बायां हाथ से भाई दो दो गोल्ड मेडल जीता। भाई ये हंगरी के अभी भी इसलिए हीरो माने जाते हैं, इसलिए माने जाते हैं क्योंकि आपको पता होगा कि यह व्यक्ति कितना मेहनत किया होगा, कितना संघर्ष किया होगा। हम लोग दाहिना हाथ से जब लिखते हैं ना, दाहिना हाथ से लिखते हैं, बायां हाथ से लिखने का प्रैक्टिस करते हैं ना, तो नहीं लिखाता है। हम लोग ये भी जानते हैं कि भाई कितनों प्रैक्टिस करेंगे, भाई दाहिना हाथ से जिस तरह से हम लिख पाते हैं उस तरह से तो नहीं लिख पाएंगे। लेकिन सोचिए इनका क्या जज्बा रहा होगा, क्या इनके अंदर में उमंग था, क्या जोश था, जिसने इस चीज को करने को इनको विवश कर दिया। भाई दो दो गोल्ड मेडल जीतना हुए बायां हाथ से, वो भी 25 मीटर जो शूट करने की रहती है वहां पर इन्होंने जीता है। 25 मीटर तक शूट करने का रहता है, इंस्टेंट फायर। ठीक है दोस्तों, तो देखिए यहाँ पर आपको सीख लेना है। बहुत बड़े हीरो माने जाते हैं भाई हंगरी के, एक मोटिवेशन है। आप आप जरूर सुनते होंगे, जैसे कि मान के चलिए यूपीएससी का परीक्षा होता है, टॉप लिस्ट पर किसी रिक्शा चलाने वाला का बेटा आ गया, तो एक तरह से वो मोटिवेशन बन जाते हैं देश का कि भाई एक रिक्शा चलाने वाला का बेटा भी एक यूपीएससी के रैंक वन में आ सकता है, आईएएस बन सकता है, तो हम क्यों नहीं बन सकते। एक मोटिवेशन बनता है। इसी तरह से ये भी वहां पर एक बहुत बड़े मोटिवेशन है भाई, एक प्रेरणा है कुल मिलाकर के। तो दोस्तों अगर ऐसा कंडीशन हमारे जीवन में आता है जिस तरह से इनके जीवन में आया था, अगर आज आता है तो कई लोग जो है ना हार मान जाते हैं कि भाई ये मेरे बस की बात नहीं है, ये ऊपर वाला का दोष है, ऊपर वाला नहीं चाहा इसीलिए ऐसा हुआ।
ये कर कह करके या फिर अपने माता पिता को दोष लगा करके पतली गली से निकल जाते हैं। लेकिन देखिए साथियों साथियों अगर आपके अंदर में काबिलियत है, जुनून है, उमंग है अंदर से करने का, आपके अंदर में एक समझिए कि जिम्मेवारी है, तो आप उस काम को कर दिखाएंगे। बस केवल आपका मेहनत होना चाहिए, आपके अंदर में जुनून होना चाहिए, वो पागलपंती होना चाहिए। बहाना करने से काम नहीं चलता है। कई लोग दुनिया में ऐसे हैं, कई लोग जो विषम परिस्थितियों को पार करते हुए भी सफल हुए हैं और उनका नाम आज भी लिया जाता है जगह जगह पर, कई स्टेज में उनका नाम लिया जाता है। तो भाई जब एक असाधारण इंसान जो वो काम नहीं कर सकता था वो अगर कर दिखाया है तो हम क्यों नहीं कर सकते। जो चाहेंगे वो होगा, बस आपको मेहनत करना है उस फील्ड में, लगातार रेगुलर पूरा जम के हंड्रेड परसेंट देना है। क्यों नहीं होगा यार? सफलता कदम चूमेगी, क्यों नहीं चूमेगी कदम? हम उसके पीछे दौड़ रहे हैं, भाग रहे हैं, वो डर से एक दिन कदम चूमेगी, ये हम लिख के देते हैं। ठीक है दोस्तों, तो इसीलिए आप मेहनत करते रहिए। अगर पढ़ाई करते हैं, आप कहते हैं सर कंपटीशन नहीं निकलता है, बहुत ज़्यादा कंपटीशन हो गया, भाई ये सब बहाना है और कुछ नहीं है, बहाना है बहाना कि आजकल का कंपटीशन हार्ड हो गया है, बहुत लोग फॉर्म भरते हैं। हाँ भाई, एक लाख में मान के चलिए अगर एक सौ बच्चा कहीं सिलेक्शन हो रहा है तो उस तक पहुंचने का प्रयास कीजिए। आप तैयारी कुछ किए ही नहीं है, आप जाके एग्जाम में बैठ गए तो थोड़ी निकलेगा, वैसे नहीं होता है। आप तैयारी किए हैं, आपके अंदर जो माइंड है वो डेवलप हो चुका है, तो क्यों अगर एग्जाम नहीं भी निकलेगा तो कोई दिक्कत नहीं है, आपके अंदर में वो काबिलियत आ जाएगी और आप कुछ भी कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। बस केवल आपको अपने काम में हंड्रेड परसेंट देना है, उसका रिजल्ट पॉजिटिव होगा। हमेशा जीवन में इक्वेशन एकदम बैलेंस रहता है। अगर आपके साथ अभी बुरा हो रहा है तो कल होकर के अच्छा होगा, ये कंफर्म है। अगर आप आज मेहनत कर रहे हैं तो उसका फल मिलने वाला है। अगर आप अभी ही फल ले रहे हैं तो बाद में भैया आपको नुकसान होगा, ये कंफर्म है। इक्वेशन दोनों बैलेंस रहता है। अगर आप अभी ऐश मौज खूब कर रहे हैं पढ़ने की उम्र में तो बाद में आप पछताएंगे, बहुत सारी समस्याएं आएंगी। और अभी आप मेहनत करेंगे जम करके, बहुत सारी परिस्थितियों को पार करेंगे तो उस समय आपको खुशी मिलेगी। खैर छोड़िए, बहुत सारी बातें हैं, धीरे धीरे करेंगे, धीरे धीरे वीडियो बनाएंगे तब मजा आएगा। चलिए दोस्तों, तो ये आपका मोटिवेशन बन सकते हैं। इसी तरह से आपको मेहनत करना है दोस्तों, बहाना से काम नहीं चलेगा कि मेरे पास पैसे नहीं थे, मेरे पिताजी इतने लायक नहीं हैं, यहाँ पर पढ़ाने लायक नहीं, कुछ भी नहीं चलेगा। बस केवल आपका मेहनत होना चाहिए, वही हम जानते हैं, मेहनत होना चाहिए, बहाना नहीं, बहाना नहीं, एकदम नहीं भाई। आजकल के लोगों का एक प्रचंड, ये समझिए एक तरह से प्रचलित चीज़ है बहाना करना। ये बहाना आजकल कुछ नहीं चलेगा। सरकार भी आपको पढ़ा रही है, बस केवल आपका दिमाग उस डायरेक्शन में काम करना चाहिए, या फिर जो भी काम हो भाई एकदम अपनी शिद्दत से करना चाहिए, ठीक है। आपके अंदर में उस काम करने का प्यार होना चाहिए। चलिए दोस्तों, समझ में जरूर आया होगा इस ये कहानी भी, और साथ में जो हम बताएं इसका क्या सारांश था, क्या आपको करना चाहिए वो भी। तो चलिए आज के लिए इतना ही, आप मिलेंगे अगला वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।